बालों को सुखाने के लिए hair dryer का इस्तेमाल आजकल खूब किया जा रहा है। हालांकि प्राकृतिक तरीके से बालों को सूखने देना उनकी सेहत के लिए ज़्यादा सही होता है। hair dryer से निकलने वाली गर्म हवा बालों को रूखा बनाती है। इससे बाल कमज़ोर होते हैं और टूटते हैं, लेकिन सही तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये समस्याएं नहीं आएंगी। hair dryer खरीदने से पहले कुछ बातें ध्यान में रखें। वॉटेज। hair dryer की वॉटेज जितनी अधिक होती है उतनी ही अधिक गर्मी पैदा होती है और उतनी जल्दी ये आपके बालों को सुखा देगा। अधिकांश बालों के प्रकारों के लिए एक हज़ार से अठारह सौ वॉट क्षमता के बीच का hair dryer पर्याप्त होना चाहिए। यदि आपके घने घुंघराले बाल हैं तो ही इससे अधिक वॉटेज की आवश्यकता होगी। कमज़ोर या क्षतिग्रस्त बालों वाले लोगों को तौलिए से सुखाना चाहिए और hair dryer में सबसे कम गर्मी की सेटिंग्स का विकल्प चुनना चाहिए। कभी भी अपने बालों के एक क्षेत्र को बहुत लंबे समय तक टारगेट ना करें, भले ही वह घना और गीला हो। मोटर। एक तेज़ hair dryer आपके बाल बिना क्षतिग्रस्त हुए जल्दी से सुखाएगा। ए सी मोटर्स और हाई टॉर्क मोटर्स एक अच्छा विकल्प है क्योंकि वे आपके बालों के बीच हवा को जल्दी से स्थानांतरित करते हैं। सैलून क्वालिटी वाली ए सी मोटर्स चालीस प्रतिशत तेज़ वायु प्रवाह प्रदान करते हैं और तीन गुना अधिक ड्यूरेबल होते हैं। सेटिंग्स। अधिकांश हेयर ब्लोअर्स पर गर्मी की मात्रा और हवा की गति की सेटिंग्स होती हैं। कुछ hair dryer में दो एयर स्पीड के साथ तीन हीट सेटिंग्स होती हैं। High speed high heat settings मोटे लंबे बालों वाले लोगों के लिए इस्तेमाल की जानी चाहिए, जबकि कम गति कम गर्मी पतले बालों के लिए सबसे अच्छी है। फिल्टर। अधिकांश ब्लो ड्रायर्स में फिल्टर लगे होते हैं जो आपके ड्रायर की मोटर की रक्षा करते हैं और उसके जीवन का विस्तार करते हैं। फिल्टर धूल, बाल और अन्य मलबे को इकट्ठा करते हैं, इसलिए उन्हें साफ करने की आवश्यकता होती है। कुछ में रिमूवेबल फिल्टर्स भी लगे होते हैं, इसलिए सफाई करना आसान है। अगर हवा का प्रेशर कम हो जाए या ड्रायर बहुत गर्म हो जाए तो इसके फिल्टर साफ कर लेने चाहिए। Construction. Ceramic based hair dryers काफ़ी लोकप्रिय हैं क्योंकि सिरामिक ड्रायर्स इंफ्रारेड हीट का उपयोग करते हैं जो बालों को नुकसान नहीं पहुंचाता है। कई ड्रायर ट्रिपल बेक्ड सिरामिक का उपयोग करते हैं जिसके परिणामस्वरूप गर्मी समान रूप से वितरित होती है। टोरमेलिन, जो कि मिनरल्स से बना है, दुनिया का सबसे अच्छा आयोनिक और इंफ्रारेड जनरेटर है। इंफ्रारेड के साथ आप उच्च गर्मी सेटिंग्स का उपयोग कर सकते हैं जो बालों को नुकसान नहीं करता। वेट। चूंकि आप एक हाथ से hair dryer पकड़ते हैं इसलिए वजन बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपके बाल लंबे हैं तो इसमें लंबा समय लग सकता है और हल्का वजन भी थोड़ी देर बाद भारी लग सकता है। हल्के ब्लोअर आमतौर पर छोटे होते हैं, इसलिए आप उन्हें यात्रा पर भी ले जा सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि hair dryer का इस्तेमाल करते वक्त आपको क्या गलतियां नहीं करनी है और कैसे इनका सही इस्तेमाल करना है। hair dryer का इस्तेमाल करते वक्त ध्यान रखें कि इससे आपके बालों की दूरी कम से कम छह से नौ इंच ज़रूर हो। इससे कम दूरी पर रखकर hair dryer का इस्तेमाल करने से बालों में रूखापन बढ़ता है और बाल जल्दी टूटते हैं। बालों पर hair dryer का इस्तेमाल करने से पहले बालों में पोषण युक्त सीरम लगाना न भूलें। ये सीरम hair dryer के हीट से आपके बालों को नुकसान पहुंचने से बचाता है, साथ ही इससे आपके बाल भी मुलायम बनते हैं। hair dryer के इस्तेमाल से पहले बालों में कंडीशनिंग कर लेना सही होता है। इससे बालों के उलझने की संभावना कम होती है और बाल टूटते नहीं हैं। अगर आप लगातार बालों में hair dryer का इस्तेमाल करते हैं तो ज़रूरी है कि आप रोज़ अपने बालों में तेल लगाते रहें। इससे बालों को पर्याप्त पोषण मिल जाता है। ये ज़रूरी इसलिए है क्योंकि hair dryer का बार बार इस्तेमाल करने से बालों से पोषण जाता रहता है। hair dryer को हमेशा हैंडल से ही पकड़ें, साथ ही बालों को ऐसे उठाएं कि ब्रश और ड्रायर समानांतर हों। hair dryer के इस्तेमाल के वक्त सही ब्रश चुनना बेहद ज़रूरी है। इस दौरान धातु के ब्रश का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आइए नज़र डालते हैं कुछ पॉपुलर मॉडल्स पर। Philips एच पी इक्यासी सौ hair dryer का डिज़ाइन कॉम्पैक्ट है और ये एक हज़ार वाट बिजली कंज्यूम करता है। इसमें दो हीट सेटिंग्स हैं और इनसे मोटर स्पीड भी ऑटोमेटिकली कम या ज़्यादा हो जाती है। इसकी कॉर्ड एक पॉइंट पाँच मीटर लंबी है और आगे एक एयर कंसंट्रेटर लगा हुआ है। Panasonic एन डी ग्यारह hair dryer भी एक हज़ार वाट कंज्यूम करता है और इसमें भी दो हीट सेटिंग्स हैं। इसका डिज़ाइन भी काफ़ी कॉम्पैक्ट है, हालांकि इसमें हवा का फोकस करने के लिए कंसंट्रेटर नहीं है। CHAOBA अट्ठाईस सौ प्रोफेशनल hair dryer दो हज़ार वाट बिजली की खपत करता है और दो मीटर लंबी कॉर्ड के साथ आता है। इसमें खास बात यह है कि इसमें ठंडी हवा ब्लो करने की भी सुविधा है। इसमें दो हीट सेटिंग्स और पुश बटन हीट कंट्रोल भी है। SYSKA H D सोलह सौ दस hair dryer बारह सौ वाट का है। इसमें भी दो हीट सेटिंग्स हैं और ठंडी हवा का भी ऑप्शन है। ये फोल्डेबल भी है और फोल्ड करने के बाद और कॉम्पैक्ट हो जाता है। Havells एच डी इकतीस सौ इक्यावन बारह सौ what hair dryer एक और बेस्ट सेलर है। इसमें दो हीट सेटिंग्स के साथ कूल एयर ऑप्शन भी है। इसमें डबल ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन है और इसकी एयर कंसंट्रेटर नोजल डिटैचेबल है। इन सब प्रोडक्ट्स की नवीनतम कीमत और अतिरिक्त जानकारी के लिए नीचे दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें। धन्यवाद।